चोडा राय धोके से सारा राज पाठ हडप लेता है प्रेमी साथियों राजा धूमत सेन और राणी सेल्या फकीर बन जाते हैं उनका एक लड़का है सत्वान जो यूबराज है मेरवानों जो राज करने वाले लड़के हैं किस तरह से फकीर बने हुए हैं सत्वान अपने अंध्य मावापों की टहल गुजारी करने लगा अपने वस्तरों को गिर्भी धर देता है किलाला के वहाँ पर और डोली और कुलहड़ा लेता है डोरी कुलहड़ा ले करके जंगल की तरफ लकड़ी काटने का काम करता है किस्टरे से कभी मोग देने कला मुट रही और के लिगा बाला हुआ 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 गरे सत्यवान मा सत्यवान मा बपो के दुख बतन आले होगे और राज करणियां बालक लगडी काटन आले होगे राज करणियां बालक लगडी काटन आले होगे राज करणिया बालक लगडी पाटने आरे होगे चोडी पावा में मानस के तुस्मन भी प्यारे हो जा वई बिगडी में दिखे बिगडी में मा जाए भाई भी ल्यारे ल्यारे हो जा दिखे कोई भी न पास बिठा में सत्रू सारे हो जा विपत पडी में राज करणिया लकड हारे हो जा विपत पडी में राज करणिया लकड हारे हो जा जो साथ मरन की हाँ भरे जो साथ मरन की हाँ भरे मोहुना तर्यारे हो जे राज करणिया का लक लकड़ी काटने आले होगे विपत पडी में राज करणिया लक लकड़ी काटने आले होगे झाल जाए तो झाल झाल इस रागनी पेखुश होकर के हमारे गाउं पहलाद पुर से हमारे बड़े भाई उपेंद्र बैसला जी वो भी 101 रुपे से हमारा मान संबार कर रहे हैं बारबार धन्यवाद करते हैं और 101 रुपे हमारे परमाधनिये सुरगी ऐसरी दरंबीर पावला जी के पुत्र बड़े भाई करण पावला जी वो भी 101 रुपे से मान संबार कर रहे हैं बारबार धन्यवाद करते हैं 101 रुपे हमारे भाई अशोग धामा जी वो भी इस रागनी पेखुश होकर के पांसर रुपे से मान सम्मान करने बार चोर दारताली हो जानी चाहिए सबी दानी दाताओं के लिए जिन्होंने विधान दिया है एक सुरे गुरुपे हमारे भाई हमारे गाउं से अमन सरधाना जी प्रमादनिये अमन सरधाना जी पहलाद गुर्से वो भी एक से गुर्पे से मान सम्मार कर रहे हैं बार बार धन्यवाद करते हैं दूसरी कली में किस तरह से वो सत्वान सोचने लगा और के लिख्या बला बै लकडियों के फिकर फिकर में छोरा माड़ा हो ग्या और लकडी काटू या घरने सम्हाडू कोण पवाडा हो ग्या लकडी काटू या घरने सम्हाडू जबर को माड़ा हो ग्या पेरे चोड़ा राए आनन्द लूटे मेरे जीने खाड़ा हो ग्या और जिन हातो तलवार एसा जैती आजे जबर को माड़ा हो ग्या बै नएने डहंके फिकर लहूने पेने डहंके फिकर लहूने चाटने आले हो गे राज करणिया पालक लकडी पातने आले हो गे जर्बाने मेरवनों तीसरी कली में किस तरह से वो सत्वान सोचने लगा न्यू कहने लगा ए परमपिता परमात्मा तेरी अनोखीम आया है कभी इन हातों में तलवार सजा करती थी आज जबरकुलहडा मेरे हातों में हो गया है जिस सर पर ताज रखने वाला था आज उस सर पर लकणियों के गठर में ढो रहा हूँ किस तरे से किये सोचने लगा बला कोदे कादे में राज भवन में चालू था सज धज के अब लकणी का टन है आणा बन रहा एस अमीरी था जेके बिया बान में गुजर करूं सू ओम नामने भज के रेसम के लत्रे फाड लिये जाडों में युड़ युड़ जेके अर गेले रहनिया बखत पन्यारे काटन आणे होगे राज करणी यहाँ पालक लखड़ी युड़ काटन आणे होगे पुर राज करणी यहाँ पालक लखड़ी युड़ काटन आणे होगे राज करणी युड़ी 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 राज काटन आणे होगे इक स्वे ग्रूप पे अमारे भाई नाम नहीं बताके गए हैं उनका बार-बार धन्यवाद करते हैं एक स्वे ग्रूप परमादनी हैं अभिषेख पावला जी वो भी स्रागनी पे खुश हो कर गये अभिषेख सरमा जी पावला से एक स्वेग रुपे से मान सम्मान कर रहे हैं बार बार धन्यवाद करते हैं परमादनिये स्वरगे सिरी दरंबीर पाबला जी के परमशिष परमादनिये हमारे बहुत अच्छे कभी हैं महनवी रोटा जी वो भी 50 रुपे से अपना अशिरुवात दे रहे हैं बार बार धन्यवाद करते हैं एक बार सभी दानी दाताओं के लिए जोड़ दारताली हो जाणी चाहिए लास्ट कली में कभी ने कहीं लिख्या बला बै करमों के अनुसारे कुमर की डबल कहानी होगी और रहते रहते सत्यवान की सर्मिस पुराणी होगी पेरे करमवत जावन आणाने योक था सुनानी होगी उधर मगद देश में असवपती की सामत रिशानी होगी गुरु मंगल चलके हैं ब्यहाँ बरके राज करणिया बालक लकडी और काटने आले होगे गुरु मंगल चलके हैं बरके राज करणिया बालक लकडी और काटने आले होगे